हेलो साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल SSC VIDYALAYA में। साथियों, आशा करते हैं आप सभी लोग अपने घर में होंगे, सुरक्षित होंगे, स्वस्थ होंगे। अभी हम लोग करने जा रहे हैं MB PUBLICATION book by Ajay Kumar Singh का SSC CL 2017 के सारे सवाल। साथियों, हमने पिछले वीडियो में सेट नंबर 20 को किया था बहुत ही बेहतरीन तरीके से। आज हम लोग करने वाले हैं सेट नंबर 21, ठीक है। जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं उनको बताना चाहेंगे कि प्रत्येक शाम 6 बजे इसी चैनल पर हम लोग एमबी का एक सेट प्रतिदिन कर रहे हैं, ठीक है। तो जो भी पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं वो आप कंटिन्यू हो जाएँ। डेली शाम 6 बजे एक सेट एमबी का लेकर मैं यहाँ पर हाजिर होता हूँ। आइए साथियों करते हैं शुरू। आज सेट नंबर 21 हम लोग करने वाले हैं। सबसे पहला सवाल सेट नंबर 21 का है, क्वेश्चन नंबर 1। देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 1 का रहा है साथियों कि my elder son, my elder son deals with, my elder son deals with spare parts and manages his bread and butter, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर 1 हो गया। सेंटेंस कहना क्या चाह रहा है, देखिए सेंटेंस कह रहा है साथियों कि माई एल्डर सन यानी मेरा जो, अ, मेरा बड़ा बेटा है यानी एल्डर सन है ना, deals with a square, sorry, a spare parts and manages his bread, his bread and butter. साथियों इसका अर्थ ये निकल रहा है कि जो भी इसका, जो भी व्यक्ति कह रहा है, ठीक है, कि माई एल्डर सन यानी उसका बड़ा बेटा जो है वो spare part and manages his bread and butter, यानी वो क्या कर रहा है, स्पेयर पार्ट का क्या कर रहा है, बिजनेस करके किसी तरीके से अपना गुजर बसर कर रहा है ना, स्पेयर पार्ट का बिजनेस करके किसी तरीके से अपना गुजर बसर कर रहा है। क्लियर, ये इसका सेंस हुआ। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर एक वर्ड आया है डील्स विद। क्या है यहाँ पर, डील्स विद। अगर मैं इसके बारे में बताऊं तो देखिए डील जो वर्ड है, डील जो वर्ड है साथियों, ये अपने साथ कौन-कौन सा प्रीपोजिशन लेता है, तो तीन बहुत ही फेमस है। सबसे पहला डील इन, ठीक है, दूसरा है आपका डील आउट और तीसरा आपका डील विद। मैं सारा कुछ बता दे रहा हूं, डील विद है ना, ये तीन इंपॉर्टेंट है जिससे, अ, एसएससी बहुतों सवाल पूछा है, ठीक है। बारी बारी से देखते हैं मतलब क्या होता है। डील इन का मतलब होता है साथियों व्यापार करना, ठीक है। डील इन का मतलब क्या होता है, डील इन का मतलब होता है व्यापार करना, ठीक है। आप यहां लिखेंगे व्यापार करना। देखिए जो भी लोग नहीं पढ़े हैं ये सब प्रीपोजिशन वगैरह में नहीं पढ़े हैं ये, तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। जो भी इंपॉर्टेंट चीज जहां भी आएगा मैं उसको डिटेल्स में बताता चलूंगा, ठीक है। तो इसके बारे में आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। देखिए डील इन मतलब क्या होता है, व्यापार करना। डील आउट साथियों, डील आउट मतलब होता है बांटना। डील आउट मतलब क्या होता है, बांटना, है ना, डिस्ट्रीब्यूट करना, बांटना, ठीक है। और नीचे लिखा हुआ डील विद, डील विद का मतलब क्या होता है, किसी से व्यवहार करना, ठीक है। डील विद मतलब क्या होता है, किसी से व्यवहार करना, ठीक है, इसी को कहते हैं हम लोग डील विद।
व्यवहार करना। तो देखिए ये डील के तीन, डील के साथ तीन प्रीपोजिशन का यूज होता है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप ध्यान से समझिए, यहाँ पर बिजनेस के बारे में बात की जा रही थी, है ना। यहाँ पर किसके बारे में बात की जा रही थी? बिजनेस के बारे में। तो यहाँ जो डील है इसके साथ कौन सा प्रीपोजिशन आना चाहिए था? देखिए तीन, मैंने यहाँ पर तीनों बताया, डील इन, डील आउट और डील विद। तो ध्यान से देखिए यहाँ पर डील इन, यहाँ क्या लिखा हुआ? डील इन, और डील इन का मतलब होता है साथियों व्यापार करना, है ना। तो कहने का मतलब यहाँ जो लिखा हुआ डील विद, यहाँ डील विद नहीं होना चाहिए था, है ना। डील विद यहाँ पर नहीं होना चाहिए था, इसके जगह पर होना क्या चाहिए था? डील इन। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। कैसे हुआ मैंने वो भी बता दिया, और इससे रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट थे उसको भी मैंने डिटेल से आपको बता दिया, ठीक है। तो हमारे साथ करने का आपको ये बिल्कुल फायदा होने वाला है कि अगर आपने कोई भी टॉपिक बढ़िया से नहीं भी पढ़ा है तो साथ में हम लोग कवर करते जाएंगे, जो भी इंपॉर्टेंट आएगा, ठीक है, मैं उसको डिटेल्स में बताता जाऊंगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे हम लोग। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर टू। देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर टू है साथियों, Sneha was accused for murder of her, of her husband but the court found her not guilty and acquitted her. सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको जो ध्यान रखना है कि ये जो वर्ड है एक्यूज्ड, ठीक है, एक वर्ड है एक्यूज्ड, ठीक है, ये अपने साथ प्रीपोजिशन जो लेता है वो ऑफ लेता है, ठीक है, एक्यूज्ड ऑफ होता है। एक्यूज जो अपने साथ प्रीपोजिशन कौन सा लेता है? ऑफ। अब देखिए स्नेहा वाज एक्यूज्ड फॉर, यहीं पर गलत है आपका, एक्यूज जो वर्ड है साथियों, ठीक है, इसका ये जो अपने साथ प्रीपोजिशन लेता है वो आपका ऑफ प्रीपोजिशन लेता है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर टू का भी सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर थर्ड। ये साथियों fill in the blanks, my sister's marriage passed खाली स्थान पीसफुली। अब फिर से आप समझिए, पास जो वर्ड है, ठीक है, पास जो वर्ड है, ठीक है, अपने साथ कौन कौन सा प्रीपोजिशन लेता है। तो देखिए चार ऑप्शन दिए गए, मैं चारों का बता दे रहा हूं। सबसे पहला पास अवे, ठीक है, सबसे पहला क्या है? पास अवे। पास अवे मतलब होता है गुजर जाना या फिर मर जाना, किसी की मृत्यु हो जाना ना, पास अवे क्या कहते हैं इसको? मृत्यु हो जाना ना, पास अवे गुजर जाना। दूसरा क्या लिखा हुआ है देखिए, पहला ऑप्शन था पास अवे, दूसरा है पास बाई। समझते हैं पास बाई का मतलब क्या होता है? पास बाई साथियों, पास बाई मतलब होता है कि किसी के बगल से गुजर जाना ना, किसी के बगल से गुजर जाना, किसी के बगल से गुजर जाना, ठीक है। अगला देखिए क्या है, पास ऑफ। पास ऑफ का मतलब क्या होता है? पास ऑफ का मतलब होता है कि किसी भी कार्यक्रम का, किसी भी आयोजन का सफलतापूर्वक समापन होना, है ना। क्या लिखेंगे यहां पर? आयोजन का, या फिर यहां डायरेक्टली लिखते हैं आयोजन, आयोजन समाप्त होना, है ना, समापन होना, आयोजन का समापन होना, है ना। और चौथा है आपका पास आउट। पास आउट मतलब होता है पास आउट मतलब होता है बेहोश हो जाना, है ना। पास आउट मतलब क्या होता है? बेहोश हो जाना, बेहोश होना। अब देखिए, अगर आपने ये सारा चीज अगर आपने नहीं भी पढ़ा होगा, ठीक है, तो क्वेश्चन तो बहुत सिंपल था। मैं एक काम ये भी कर सकता था कि इसका जो सही आंसर है वो बताकर आगे बढ़ सकता था, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। आपको चारों ऑप्शन बताया ताकि अगर कहीं भी आगे आपको पास अवे पूछे, पास बाई, पास ऑफ और पास आउट, इससे रिलेटेड जो भी कुछ पूछे तो आप इसमें कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे, है ना। तो ये सब आप नोट कर लेंगे जो भी मैंने लिखा है इधर, pass away, pass by, pass out और पास ऑफ। अब देखिए यहाँ पर किसके बारे में बात की जा रही है, माय सिस्टर्स मैरिज पास्ट, उनका जो, अम, मेरी बहन का जो क्या था, शादी, माय सिस्टर्स मैरिज, वो क्या हुआ, वो एक आयोजन था, है ना, वो एक आयोजन था और वो शांतिपूर्वक क्या हो गया, समाप्त हो गया, समापन हो गया। तो देखिए यहाँ पर क्या, कौन सा वर्ड जो है, कौन सा यहाँ पर ऑप्शन जो है वो सुटेबल होगा पास के साथ। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर दिख रहा है साथियों, पास ऑफ। मैंने अभी बताया पास ऑफ का मतलब क्या होता है, आयोजन, आयोजन का समापन होना, है ना। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड, कोई दिक्कत नहीं। चलिए I hope ये सब आप नोट कर लिए होंगे, ठीक है, मैं इसको इरेज कर दे रहा हूं। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है साथियों क्वेश्चन नंबर फोर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर लिखा हुआ है, there are खाली स्थान books on computer science in your school library, so you need to purchase them from the market. साथियों सेम सवाल दो सेट पहले आया था ना, अगर आप कंटिन्यू देख रहे हैं इसे तो क्वेश्चन नंबर फोर में आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, है ना। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि दो वीडियो पहले पिछले दो सेट में मैंने आपको बताया है कि फ्यू और ए फ्यू का यूज कहाँ करते हैं। सबसे पहले तो लिटिल, ठीक है, लिटिल का यूज हम कहाँ करते हैं, तो लिटिल का यूज अनकाउंटेबल नाउन के साथ करते हैं ना, जिसको हम काउंट कर सकते हैं उसके साथ हम लोग फ्यू का यूज करते हैं। क्लियर। अब देखिए फ्यू का यूज भी हम कहाँ करेंगे, ध्यान से समझिएगा, फ्यू का यूज भी हम कहाँ करेंगे। तो देखिए फ्यू का क्या होता है, सबसे पहला होता है ए फ्यू, है ना, ए फ्यू और ए फ्यू और फ्यू, खासकर ये दोनों में कंफ्यूजन होता है, ठीक है, ये तो होगा ही नहीं, ठीक है, ये दोनों में ज्यादा कंफ्यूजन होता है। देखिए ए फ्यू और फ्यू दोनों में क्या अंतर है, मैंने लास्ट में बताया भी था। का मतलब होता है, ए फ्यू का मतलब होता है साथियों कि इतना कम, ठीक है, ए फ्यू का मतलब होता है के पास, ध्यान से सुनिए, के पास ध्यान से सुनिएगा, फिर से मैं बता रहा हूं, ए फ्यू का मतलब होता है कि आपके पास कम है लेकिन इतना है आपके पास जिससे आप काम चला सकते हैं, ठीक है। और फ्यू का मतलब होता है एकदम कम, यानी न के बराबर। फ्यू मतलब क्या होता है, न के बराबर, है ना। फिर से रिपीट करूंगा, ए फ्यू का मतलब क्या होता है कि आपके पास कम है लेकिन कुछ तो है आपके पास, है ना, जिससे आप काम चला सकते हो। लेकिन फ्यू अगर कहीं यूज करना हो मतलब न के बराबर, उससे आप काम, आपका काम नहीं चल सकता है। अब देखिए ध्यान से देखिए, there are, अगर हम यहां रखते हैं अ फ्यू बुक्स, मतलब कुछ तो किताबें हैं कंप्यूटर साइंस का, ठीक है।
अगर कुछ किताब कंप्यूटर साइंस का है तो हमें उसे बाजार से खरीदने की जरूरत है क्या? नहीं है ना। लेकिन यहाँ पर क्या कह रहा है, सो इसलिए आपको जरूरत है बाजार से खरीदने की, यानी अ फ्यू का यूज यहाँ पर नहीं होना चाहिए था, फ्यू का यूज होना चाहिए था। यानी स्कूल लाइब्रेरी में न के बराबर है ना, क्या है, न के बराबर। बिल्कुल एकदम आराम से समझा रहा हूं हिंदी कर करके, न के बराबर, ना के बराबर है तब ना, तब ना यहां पर बोला गया कि आप जाकर बाजार से इसको खरीदिए, ठीक है, क्लियर। तो यहां पर क्या भरेंगे, यहां पर क्या, क्या सूटेबल वर्ड होगा, फ्यू, है ना। There are few books on computer science in your school library, so you need to purchase them from the market, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला साथियों वर्ड सिमिलर इन मीनिंग, यानी synonyms, word similar in meaning. सबसे पहला वर्ड है साथियों एट्रोसिटी। सबसे पहला वर्ड क्या है, एट्रोसिटी। देखते हैं ये जो वर्ड लिखा हुआ है एट्रोसिटी, इसका मतलब क्या होता है। तो एट्रोसिटी का मतलब होता है साथियों, ये जो वर्ड लिखा हुआ है इसका मतलब होता है अत्याचार करना या फिर क्रूरता कह सकते हैं आप, ठीक है, क्रूरता है ना। चलिए देखते हैं बारी बारी से सारे ऑप्शन को। सबसे पहला ऑप्शन है डिफिकल्टी। डिफिकल्टी का मतलब क्या होता है, कठिन, है ना, कठिनाई, ये तो होगा नहीं। साई मतलब शर्मीला, ये भी नहीं होगा, ठीक है। ग्लूमी मतलब उदास, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी है साथियों बरबैरिटी, इसका मतलब भी वही होता है अत्याचारपूर्ण यानी क्रूरता के साथ, है ना, बरबैरिटी। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल जो है आपका प्रोक्रास्टिनेट। अगला जो वर्ड जिसका आपको सिनोनिम्स बताना है वो है आपका साथियों प्रोक्रास्टिनेट। इसका मतलब होता है कि टाल मटोल करना या फिर देर करना, है ना, टाल मटोल करना, देर करना, ठीक है, प्रोक्रास्टिनेट। बारी बारी से ऑप्शन देखते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है डाइवर्ट, किसी को डाइवर्ट करना, ठीक है, डाइवर्ट करना, ये तो नहीं होगा ना, डाइवर्ट मतलब होता है भटकाना, लेकिन यहां पर क्या कह रहा है, टाल मटोल करना या फिर देर करना। दूसरा है डिबेस, डिबेसमेंट, पतन, है ना, डिबेस, ये नहीं होगा। डिसीव, धोखा, ये भी नहीं होगा। तो तीन ऑप्शन आपके खत्म हो गए, ए, बी और सी। चौथा है डिले करना। मैंने अभी तो बताया ना कि प्रोक्रास्टिनेट का मतलब क्या होता है, टाल मटोल करना या फिर देर करना, डिले करना, है ना। तो यही जो ऑप्शन नंबर डी है साथियों, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है साथियों वर्ड अपोजिट इन मीनिंग। अगला क्या है आपका, वर्ड अपोजिट इन मीनिंग। आपको बताना है कि जो भी वर्ड दिया गया है इसका एकदम एग्जैक्ट अपोजिट क्या होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं सबसे पहला वर्ड क्या है। सबसे पहला वर्ड है साथियों रॉकस, ठीक है। रॉकस का मतलब बताना है। रॉकस का मतलब क्या होता है साथियों, इसका मतलब होता है कर्कश, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, कर्कश, यानी एक ऐसा चीज है ना जो सुनने में बहुत ही मतलब कान को चुभे, कर्कश आवाज है ना, कर्कश, अच्छा नहीं हो, कर्कश, रॉकस।
देखते हैं आप, देखिए आपसे पूछा गया वर्ड अपोजिट इन मीनिंग, ठीक है। सब, सबसे पहले देखते हैं ये वर्ड, ऑप्शन नंबर बी देखते हैं। देखिए ऑप्शन नंबर बी जो लिखा हुआ हॉर्स, इसका मतलब ही होता है कर्कस, है ना। इसका मतलब ही क्या होता है, इसका मतलब ही होता है कर्कस, यानी क्या हो गया ये, ये आपका सिनोनिम्स हो गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी है जैरिंग, इसका मतलब भी होता है कर्कस, यानी क्वेश्चन नंबर सेवन का अगर आपसे सिनोनिम्स पूछा जाता तो आप सी को भी टिक कर सकते थे, बी को भी टिक कर सकते थे, ठीक है। लेकिन आपसे पूछा क्या है, एंटोनिम्स पूछा है, तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। टोरेंट मतलब होता है साथियों कि बहुत तेज बारिश होना, टोरेंट मतलब क्या होता है, बहुत तेज बारिश होना, ये भी नहीं होगा, ठीक है। एकमात्र ऑप्शन सेट, जो डलसेट है साथियों, इसका मतलब होता है मधुर, है ना। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है मधुर। अब देखिए रॉकस मतलब क्या हो रहा था, कर्कस, मतलब एक ऐसा चीज जो अच्छा नहीं हो, है ना, कर्कस सुनने में मतलब बहुत ज्यादा खराब, कान को चुभ रहा हो। और डलसेट मतलब क्या हो गया, मधुर, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, है ना, सुनने में बहुत आनंद आ रहा हो, उसी, उसी को हम लोग कहते हैं मधुर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है साथियों क्वेश्चन नंबर एट, बताना है इसमें एंटोनिम्स क्या होगा। देखते हैं वर्ड क्या लिखा हुआ, वर्ड लिखा हुआ है प्रेडिलेक्शन। क्या वर्ड लिखा हुआ, प्रेडिलेक्शन। देखते हैं प्रेडिलेक्शन का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है झुकाव, किसी चीज के प्रति झुकाव। क्या होता है इसका मतलब, किसी भी चीज के प्रति झुकाव होना, झुकाव होना। अब देखिए किसके प्रति झुकाव होता है, ठीक है, जिनका स्वभाव आपसे मिलता हो, है ना, दोस्त हो गया या फिर जो भी मतलब आपके सेम नेचर के हैं उनके प्रति झुकाव होता है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं प्रेडिलेक्शन। अगर इंक्लिनेशन की बात करें, अगर इसकी बात करें तो ये भी इस, इसका मतलब भी होता है झुकाव, है ना, यानी इंक्लिनेशन भी क्या हो गया इसका सिनोनिम्स हो गया। लेकिन आपसे पूछा गया था एंटोनिम्स, तो ये गलत हो जाएगा आपका। इंड्यूरिंग का मतलब होता है साथियों टिकाऊ, ये पहले भी वर्ड आ चुका है टिकाऊ। इंड्यूरिंग का मतलब क्या होता है, टिकाऊ, ठीक है, ये भी आपका नहीं होगा। डोमिसाइल मतलब होता है जो आपके घर के, मतलब डोमिसाइल मतलब जो निवास स्थल होता है जहां पर आप रहते हैं उसी को कहते हैं डोमिसाइल, ठीक है, ये भी आपका नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी है इनमिटी। इनमिटी मतलब होता है शत्रुतापूर्ण। देखिए अभी तक, अभी क्या था आपका, प्रेडिलेक्शन था, झुकाव था, किसके प्रति, मैंने अभी बताया किसके प्रति ज्यादा झुकाव होता है आपका, जिस, जिससे आपका नेचर मिलता है ना, दोस्त हो गया या फिर ऐसे व्यक्ति जिनसे आपका नेचर मिलता है। अब देखिए ये हो गया इनमिटी। इनमिटी मतलब क्या हो गया, शत्रुता, दुश्मनी, है ना, शत्रुता, तो ये इसका एग्जैक्ट अपोजिट नहीं हो जाएगा, है ना। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर क्या हो जाएगा साथियों, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। देखिए वर्ड के बारे में एक बात आप ध्यान रखेंगे कि वर्ड एक ऐसा चीज है जिसको आप लगातार कोशिश करके ही आप क्या कर सकते हैं, उस पर आप मैक्सिमम वर्ड को टिक आउट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका जो मैं हर सेशन में डिस्कस भी करता हूं कि हमेशा वर्ड में आप एक काम ये भी करें, पॉजिटिव निगेटिव कट करके, है ना, कौन तीन सा वर्ड, तीन वर्ड जो है वो पॉजिटिव दिख रहा है, ठीक है, और चौथा वर्ड जो निगेटिव होगा उसमें आप टिक कर सकते हैं, ठीक है। तीसरी बात कि ऐसे वर्ड जो आपको अभी तक नहीं पता थे आपको उसके बारे में, तो आप क्या करें, वैसे वर्ड को आप नोट करते चलें, एक, एक छोटा, एक पतला सा एक आप कॉपी ले लें, ठीक है, एक पतला सा कॉपी ले लें और उसमें हर सेट के वर्ड हर दिन कम से कम तीन से चार वर्ड ऐड करें और उसको याद करते चलें, ठीक है। बीच बीच में सप्ताह में रिवीजन करते चलें। इस तरीके से आपका वर्ड क्या होगा, वर्ड आपका इस तरीके से वर्ड पर बहुत अच्छा कमांड हो जाएगा। क्लियर। चलिए आते हैं साथियों अब इडियम्स एंड फ्रेजेज पर। अगला क्या है, इडियम्स एंड फ्रेजेज। सबसे पहला इडियम्स फ्रेजेज देखते हैं। सबसे पहला question number nine, a wild goose chase. क्या है, अ वाइल्ड गूज चेस। इसका मतलब क्या होता है? मैंने आपको एक बात बताई थी कि इडियम्स सबसे पहला तो अगर आपको पता है तो टिक मारिए, अगर आपको नहीं पता है या फिर कुछ पता नहीं चल रहा है चार ऑप्शन में से क्या होगा, ठीक है, तो सबसे पहला काम आपको यह करना है कि इसका एग्जैक्ट हिंदी अर्थ निकालना है, ठीक है। अब देखिए गूज मतलब क्या होता है, गूज मतलब होता है साथियों मूर्ख, और मूर्ख व्यक्ति का चेस हो रहा है ना, मतलब मूर्ख व्यक्ति किसी चीज को फॉलो कर रहा है, मूर्ख व्यक्ति किसी चीज को चेस कर रहा है, यानी वो पक्का क्या होगा, वो पक्का बेकार चीज सर्च कर रहा होगा, ठीक है। मूर्ख व्यक्ति अगर किसी चीज को खोज रहा है, किसी चीज को चेस कर रहा है, ठीक है, तो वो पक्का क्या होगा, बेकार चीज का खोज कर रहा होगा, है ना। अब देखिए कोई एक ऐसा, देखिए फ्रूटफुल, फ्रूटफुल सर्च मतलब ये तो बढ़िया हो गया ना, एक ऐसा चीज जो बहुत ही बढ़िया हो, फ्रूटफुल, तो ये तो होना नहीं है। ये कौन सा चेस कर रहा है, मूर्ख व्यक्ति, गूज चेस है ना। टाइमली सर्च ये भी नहीं है, रॉन्ग डिसीजन ये भी नहीं, यूजलेस सर्च यानी एक ऐसा चीज जो बिल्कुल बेकार हो, ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं यूजलेस सर्च, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला साथी है question number ten. Question number ten क्या लिखा हुआ है, a moot point. A moot point, moot मतलब क्या होता है, मूट मतलब होता है एक ऐसा मुद्दा, ठीक है, जो डिबेटेबल हो, यानी जिस पर डिबेट किया जा सकता हो, ठीक है, जो विवादित मुद्दा हो, है ना। ए मूट पॉइंट यानी एक ऐसा मुद्दा जो विवादित मुद्दा हो। जैसा अभी देखिए कश्मीर का मुद्दा है ना, भारत पाकिस्तान के बीच में क्या है, विवादित है वो। तो ए मूट पॉइंट, मूट मतलब क्या होता है, विवादित। तो देखिए कौन सा ऑप्शन, एग्रीएबल गलत, अनक्लियर गलत। एग्रीएबल मतलब होता है कि जो एक ऐसा चीज जिसको सुलझा लिया गया हो, है ना, सहमति से, अनक्लियर नहीं होगा, अननोन नहीं होगा। डिस्प्यूटेड यानी विवादित, है ना, डिस्प्यूट मतलब क्या होता है, विवाद, तो डिस्प्यूटेड यानी विवादित। ए मूट पॉइंट का मतलब क्या होता है, विवादित मुद्दा, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, ये समझ में आ गया। चलिए अगला सवाल देखते हैं साथियों, question number eleven. Question number eleven है आपका, ये आपका सेंटेंस इंप्रूवमेंट का सवाल है। आपको इंप्रूव करना, जो भी ब्रैकेट में दिया दिया गया है इसको आपको इंप्रूव करना है। क्लियर। पढ़ते हैं क्या सवाल। सवाल लिखा हुआ है कि the chairman appointed her, the chairman appointed her खाली स्थान एज शी इज इफिशियंट. यहां पर क्या हो सकता है, तो देखिए a chairman appointed her a secretary, नहीं, देखिए किसी को अगर अपॉइंट किया गया हो, और ध्यान रखिएगा ये रूल, इस रूल को भी ध्यान रखिएगा कि अगर यहां पर क्या आया, ऑब्जेक्ट आया, ठीक है, उसके बाद फिर से ऑब्जेक्ट अगर हमें यूज करना है, ठीक है, यहां पर देखिए the chairman appointed her, यहाँ पर ऑब्जेक्ट आया था। इसके बाद फिर से इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट अगर हमें यूज करना है तो बीच में क्या आएगा, बीच में एक प्रोनाउन का आना जरूरी होता है ना। तो देखिए क्या लिखा हुआ, the chairman appointed her as a, है ना, यहाँ पर एज आना बहुत जरूरी है, ठीक है, एज तो ए सेक्रेटरी नहीं होगा, सेक्रेटरी नहीं होगा, एज सेक्रेटरी नहीं होगा। देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ, हर, तो हर क्या एक ही व्यक्ति होगा ना, तो एज सेक्रेटरी के जगह पर इससे ज्यादा बेटर होगा एज अ सेक्रेटरी, है ना, क्या होगा यहाँ पर, एज अ सेक्रेटरी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 11 का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे देखते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 12, इसका आंसर बताएँ क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 12 लिखा हुआ है कि I wish I a superman. जब भी कोरी कल्पना, एकदम ध्यान रखिएगा वर्ड को, जब भी कोरी कल्पना यानी एक ऐसा चीज, कोरी कल्पना यानी एक ऐसा चीज जो हो नहीं सकता है ना, जो हो नहीं सकता, बस हम इच्छा कर रहे हैं कि काश, काश मतलब कुछ भी, काश हम अमेरिका के राष्ट्रपति होते, काश हम भारत के प्रधानमंत्री होते, काश हम सुपरमैन होते, है ना, काश मैं सुपरमैन होता तो उड़ता, है ना। तो क्या है ये, ये कोरी कल्पना है जो पूरा नहीं हो सकता। I wish, मैं इच्छा करता हूं कि आई क्या सुपरमैन होते, तो जब भी कोरी कल्पना हो तो सिर्फ एक ही आएगा, क्या सिर्फ एकमात्र आता है, वो है आपका वर, है ना। हमेशा हमेशा यूज करते हैं वर, कुछ भी हो, सब्जेक्ट कुछ भी हो उससे मतलब नहीं है, हमेशा यूज किसका करते हैं, वर का, ठीक है, एकदम याद करना है, इंपॉर्टेंट, इसको कभी भूलना नहीं है, ठीक है। कभी भी कोरी कल्पना आए हमेशा वर का यूज करेंगे, ठीक है। I wish I were a superman, clear. अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 13, ये आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सवाल है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13 क्या कह रहा है साथियों। लिखा हुआ है one who is, who is honourably discharge from service, यानी एक ऐसा व्यक्ति जिसको सम्मानपूर्वक अपने सर्विस से, यानी अपने जो भी वो ड्यूटी कर रहे थे उसको ससम्मान अवकाश दिया गया हो, ठीक है, ससम्मान उनको क्या किया गया, रिटायर किया गया हो, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ठीक है। क्या हो सकता है चारों ऑप्शन में से आप बताएँ हमें। ऑप्शन नंबर ए साथियों बेलीजेरेंट। देखते हैं बारी बारी ऑप्शन को। ऑप्शन नंबर ए बेलीजेरेंट। बेलीजेरेंट मतलब होता है कि युद्ध में लगे हुए राष्ट्र। क्या होता है, युद्ध में लगे हुए राष्ट्र, ठीक है। मतलब ऐसा समझे कि कोई भी लड़ाई हो रहा है जिसमें से दो तीन कंट्री क्या है आपस में लड़ रहे हैं ना, तो इसको क्या कहेंगे हम लोग, बेलीजेरेंट कहेंगे। क्लियर। अगला देखिए ट्रंट। ट्रंट का मतलब होता है कि एक ऐसा, एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसा पर्सन जो बिना बताए अब्सेंट हो जाता हो, है ना, कहीं भी, है ना। ये स्कूल में भी यूज कर सकते हैं, ये आपका ऑफिस में भी यूज कर सकते हैं। क्लियर। आगे बढ़ते हैं। मर्सेनारी का मतलब होता है साथियों भाड़े के सैनिक।
मर्सेनारी का मतलब क्या होता है? भाड़े के सैनिक, है ना, जिसको अगर आप पैसा दो तो वो आपके लिए भी काम करेंगे, है ना, भाड़े के सैनिक, या फिर ऐसे कह सकते हैं भाड़े के मजदूर, ठीक है, उसको आप पैसा दो तो वो आपके लिए काम करते हैं, ठीक है, मर्सेनारी। और ऑप्शन नंबर बी है इमेरिटस। इमेरिटस का मतलब यही होता है जो आपका लिखा हुआ था क्वेश्चन, यानी ससम्मान अवकाश प्राप्त करना किसी को, है ना, ससम्मान अवकाश, सम्मान के साथ उनको अवकाश देना, सम्मान के साथ उनको रिटायर करना, ठीक है, डिस्चार्ज करना सर्विस से। ऑप्शन नंबर बी जो है साथियों एकदम राइट आंसर है, क्लियर। तो जिनका भी ऑप्शन नंबर बी था बिल्कुल करेक्ट है उनका। देखते हैं अगला, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 14। जो भी वर्ड आपको नहीं आता है लिखते जाएंगे, नोट करते जाएंगे, बार बार मैं कह रहा हूं। Question number 14, a perception without objective reality, ठीक है, a perception without objective reality यानी एक ऐसा चीज जो रियल में नहीं है, ठीक है, वो बस आपको दिखाई दे रहा है वो है, लेकिन वो वास्तविक रूप में नहीं है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, वो एक वर्ड में क्या कहेंगे, ठीक है, बारी बारी से ऑप्शन देखते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है साइनिसिज्म। इसका मतलब क्या होता है? ये जो लिखा हुआ साथियों साइनिसिज्म, इसका मतलब होता है कुटिलतापूर्वक, है ना। साइनिसिज्म का मतलब क्या होता है? कुटिलतापूर्वक, ठीक है, तो ये तो नहीं होगा। इल्यूजन मतलब होता है भ्रम, ये भी नहीं होगा, ठीक है। ऑप्टिमिज्म मतलब क्या होता है? आशावादी, ये भी नहीं होगा। ऑप्टिमिस्टिक, ऑप्टिमिज्म आशावाद, ये भी नहीं होगा। हेल्यूसिनेशन का मतलब होता है माया जाल, ठीक है, माया यानी आप, आपको जो दिख रहा है वास्तविक में वो है, है नहीं, है ना। कोई एक ऐसा आ, कुछ भी हो सकता है ना जो आपको दिख रहा है लेकिन वो वास्तविक में नहीं है, वो क्या है, एक, एक तरह का वो माया है, हेल्यूसिनेशन है, ठीक है। अगर आपने इस वर्ड को जाना हेल्यूसिनेशन, तो एक और वर्ड को जानिए जो बहुत बार पूछा भी गया है, वो है आपका हेल्यूसिनोजेन। क्या है? हेल्यूसिनोजेन, एक वर्ड है आपका हेल्यूसिनोजेन, हेल्यूसिनोजेन, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? हेल हेल्यूसिनोजेन, हाँ ठीक है। हेल्यूसिनोजेन का मतलब होता है साथियों एक ऐसी दवा जिसके अंत में भी लगा नोजन, एक ऐसी दवा जो भ्रम की स्थिति उत्पन्न कर देती है। तो ये आपका पूछा हुआ सवाल है, इसलिए मैंने आपको बता दिया हेल्यूसिनोजेन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला साथियों आपका इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड, आपको पता करना है कि चार ऑप्शन में से कौन गलत स्पेल्ड किया गया है, कौन गलत लिखा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए है एंजाइटी, ठीक है, एंजाइटी बिल्कुल करेक्ट है ये। दूसरा है बिलीव, ये भी सही है, B L I V believe, ये भी सही है। हाइट ऊंचाई, ये भी सही है, ठीक है। पीटी, अब देखिए ध्यान रखिएगा, एक बात मैं बोलने जा रहा हूं, कभी आपका गलती, कुछ भी गलती नहीं होगा। देखिए जिस किसी भी वर्ड का आप उच्चारण करिए, जैसे इसको क्या पढ़ते हैं आप, एंजाइटी है ना, एंजाइटी लास्ट में क्या आया, I T आया है ना, लास्ट में हमने क्या पढ़ा, I T. तो I T को हम लोग लिखते हैं साथियों आई ई टी वाई, क्या लिखते हैं, आई ई टी वाई। ये हमेशा कोई भी वर्ड जिसके अंत में I T आता हो तो उसमें हमेशा ये, ये पैटर्न यूज होता है, मतलब सबसे पहले आई आता है फिर ई आता है, है ना।
तो सेम चीज देखिए यहाँ पर पीटी इसको लिखा हुआ है, इसको हम लोग क्या पढ़ते हैं, पीटी। तो पीटी आया मतलब पी के बाद आना क्या चाहिए था, आई ई टी वाई, है ना, लेकिन लिखा क्या हुआ था, पी ई आई, है ना, उल्टा लिखा हुआ था। तो आप याद कर लेंगे कि हमेशा आई ई टी वाई का फॉर्मेट होता है। और एक और जो आपको फेमस पता है कि वाई को हटाकर क्या लिखते हैं, आई ओ यू एस, तो बहुत में लिखा रहेगा ओ आई यू एस, ठीक है। तो ये वाला करेक्ट होता है, ये वाला करेक्ट होता है ना, ध्यान रखना है आपको। ये समझ में आ गया। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा इसका, मतलब वो आपका गलत लिखा हुआ था। चलिए अगला सवाल बताना है। अगला जो लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर 16, बतलाना है कि इसमें किसमें आपका एरर है। सबसे पहला एडमिटेड, चलिए आगे बढ़ने की जरूरत भी नहीं है, यहीं पर दिख गया कुछ ना कुछ तो गलत है। क्या गलत है लिखते हैं। एडमिटेड क्या होता है, A D M I double T E D, है ना, डबल टी आता है, डबल टी आता है। यहाँ पर कितना टी है साथियों, एक ही टी लिखा हुआ है, एडमिटेड डबल टी आता है यहाँ पर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 16 का सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, कोई दिक्कत नहीं। बाकी बेनिफिटेड, ऑफर्ड, मैरिड तीनों सही था आपका, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। चलिए आ चुके हैं साथियों हम लोग पारा जंबल पर, ठीक है। पारा जंबल किस तरीके से सॉल्व करेंगे, पारा जंबल को, पारा जंबल को किस तरीके से सॉल्व करेंगे, मैं लगातार आपको बहुत सारे तरीके बता चुका हूं पारा जंबल को सॉल्व करने का। तो सारा कुछ आजमा लेना जितना कम से कम समय में। मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि पारा जंबल बनाना, अगर आप, अगर आप पारा जंबल को बना लेते हैं तो ये बहुत बड़ी बात नहीं है। सबसे बड़ी बात यह है कि आप पारा जंबल कम से कम टाइम, कम से कम टाइम में बनाते हैं। जैसे देखिए क्वेश्चन नंबर 17 किस तरीके से कर सकते हैं हम। सबसे पहले देखिए यहां पर शुरुआत किससे करेंगे, ठीक है। ग्रांटेड यहां से शुरुआत नहीं करेंगे, येट यहां से नहीं करेंगे, ग्रांटेड यहां से नहीं करेंगे, सिर्फ सीधा एक दिख रहा है R, a blanket ban, a blanket ban, मतलब ये पक्का हमें पता चल गया कि शुरुआत तो एक ही चीज से करेंगे, वो है आपका आर, ठीक है। तो मतलब आर से शुरुआत कौन कौन है, देखिए ये गलत हो गया आपका, ठीक है, और ये भी आपका गलत हो गया, दो ऑप्शन यहां से खत्म हो गया, या आपका ये बचा और ये बचा, आर पी एस क्यू या आर एस पी क्यू। अब जैसे ही आपने दो ऑप्शन देखा तो आपको ये तो पता चलेगा कि आर से शुरुआत हो रहा है और क्यू से लास्ट हो रहा है, क्यू से लास्ट हो रहा है, ठीक है। मतलब पक्का यस और पी में देखना होगा कौन पहले आएगा और कौन बाद में आएगा। हमें क्या देखना पड़ेगा, देखिए आर से, आर से हमने शुरुआत किया और क्यू पर खत्म वो ऑलरेडी दिया हुआ था, मतलब पक्का देखना होगा कि पी के बाद आपका यस आएगा, ठीक है, या फिर यस के बाद पी आएगा। ये दोनों में रिलेशन हमें पता करना है। किस तरीके से पता करेंगे, दोनों लाइन को पढ़ते हैं। सबसे पहले लिखा हुआ है इसमें ग्रांटेड, ठीक है, ग्रांटेड से शुरुआत किया गया, कोई दिक्कत नहीं। क्यू को, सॉरी यस को पढ़ते हैं एक बार, ग्रांटेड ऑल्सो, ध्यान से देखिएगा यहां पर क्या लिखा हुआ था, यहां पर लिखा हुआ था ग्रांटेड और यहां पर लिखा हुआ ग्रांटेड ऑल्सो। देखिए जिसके साथ भी ऑल्सो लगता है, जिसके साथ भी ऑल्सो लगता है मतलब उसकी चर्चा जरूर पहले कहीं होगी, तब लगा है ऑल्सो, ठीक है। अगर कहीं भी किसी भी लाइन में ऑल्सो लगा है मतलब उसकी चर्चा जरूर पहले कहीं होगी। देखिए अगर यहां लगा है ग्रांटेड ऑल्सो मतलब जरूर पहले ग्रांटेड कहीं और आया होगा, तो अगर यस है तो यस के पहले जरूर पी आया होगा, यानी अगर यस है तो यस के पहले जरूर पी आया होगा, ऑप्शन नंबर ए।
इसमें कितना टाइम लगा होगा? अगर आप बनाते कितना टाइम लगता? 10 से 12 सेकंड के अंदर आप टिक कर लेते हैं ना। इतना इतना सारा कुछ करने में 10 से 12 सेकंड, उससे ज्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता आपको, ठीक है। और अगर देखिए, अगर किन्हीं को यह कंफ्यूजन हो रहा है कि हम आर से शुरुआत करें नहीं करें, ये भी पता नहीं चल पा रहा है उनको, तब भी आप देखिए ना, ग्रांटेड और ग्रांटेड ऑल्सो सेम वर्ड दिखा ना, तो यहाँ से एक पेयर वर्ड तो आप बना ही सकते हैं कि पी के बाद यस, ये तो बन ही सकता है। अब देखिए पी के बाद, पी के बाद यस कहाँ है? पी एस का पेयर यहीं पर है, यहाँ पर है क्या पी एस का पेयर? यहाँ भी है। पी एस का पेयर यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, दो ऑप्शन यहाँ से फिर से खत्म हो गए। अब इसमें देखिएगा पी से शुरुआत कर सकते हैं, ग्रांटेड कॉमा यहाँ से शुरुआत नहीं कर सकते, कैंसिल करिए, ठीक है, सीधी सी बात है ना। तो कई तरीके हैं पाराजंबल को करने की, है ना, डिपेंड आप पर करता है कि आप किस तरीके से करते हैं, ठीक है, आप किस तरीके से करते हैं और कितना कम टाइम में करते हैं। चलिए अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं, ये भी पाराजंबल का सवाल है। सबसे पहले मैं कुछ सेकंड का टाइम आपको देता हूं, आप सोचकर बताएँ इसका क्या आंसर हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 है साथियों। इसमें सबसे पहले आपको यह सोचना होगा कि हम शुरुआत कहां से करें। एज डिफिकल्ट एज, यहां से शुरुआत तो नहीं हो सकता, ठीक है। दिस ये भी नहीं होगा, what ever comma ये भी नहीं होगा। मैंने आपसे कहा था कि शुरुआत हमेशा नाउन से होता है और अगर नाउन नहीं रहे तो प्रोनाउन से होता है। देखिए यहां पर कोई नाउन है नहीं शुरुआत में, तो प्रोनाउन है तो प्रोनाउन से शुरुआत करेंगे, कोई बात नहीं, आर से हम शुरुआत करेंगे, ठीक है। तो यहां पर दो ऑप्शन यहां पर खत्म हो गया, यस क्यू आर पी खत्म, ये, ये भी आपका खत्म, ये समझ में आ गया। आपके पास दो ऑप्शन बच रहे हैं, ठीक है, सी और डी, दोनों में आर से शुरुआत किया गया, दोनों में आर से शुरुआत किया गया, ठीक है। अब देखिए साथियों, बारी बारी से पढ़ते हैं। सबसे आप इस वाले लाइन को पढ़िए, क्यू वाले लाइन को पढ़िए कि this will automatically change your relationship with the other person and you will feel much better. This will automatically change, यानी this will यहां लगाया मतलब इसके पहले जरूर कुछ ना कुछ रहा होगा जो जिसके बारे में ये लगाया दिस, है ना। This will, this किसके बारे में आया, जरूर इससे पहले कोई बात रहा होगा, उसके लिए यहां पर लगाया गया दिस, है ना। और ये दिस बता रहा है कि वो जो है अगर आप उसको फॉलो करते हैं तो ये आपका क्या करेगा, और लोगों के साथ, अदर पर्सन के साथ आपके रिलेशनशिप को चेंज करेगा, है ना, ऑटोमेटिकली चेंज, ठीक है। तो मतलब पक्का ये बात है कि क्यू को, क्यू को हम शुरुआत वाले पार्ट में तो नहीं रख सकते, क्यू को हम शुरुआत वाले पार्ट में तो नहीं रख सकते, क्यू जाएगा हमेशा लास्ट वाले पार्ट में, क्यू कहां जाएगा, लास्ट वाले पार्ट में, क्लियर। तो मतलब ये ऑप्शन भी आपका कैंसिल हो गया। अगर और इसको बढ़िया से समझना है तो देखिए दिस किसके लिए आया, तो पढ़ते हैं दोनों, दोनों। देखिए आर का काम खत्म हो गया था, आर में तो शुरुआत ही किया, किया गया था, यस को पढ़ते हैं। Whatever the issues might be, whatever यहां से पढ़िएगा, whatever the issues might be once you have discovered them, अगर आप इशू को खोज लेते हो, once you have discovered them you can work on forgiving yourself, you can work on forgiving yourself. और ये पूरा लाइन के लिए यूज किया गया था यहाँ पर दिस, ये जो बात है this will automatically change your relationship. समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, क्लियर। अगला सवाल आगे बढ़ते हैं, एक्टिव एंड पैसिव वॉइस, सबका आंसर चाहिए, जितने भी लोग हैं अभी सबका आंसर चाहिए। देखिए सबसे पहली बात तो आप लोग शेयर नहीं करते हैं इसे, है ना, बहुत कम लोग जुड़े हैं। और दूसरी बात आपको भी कंटिन्यू रहना है, आप लोग कंटिन्यू नहीं है। हमेशा कहता हूँ, हर सेशन में कहता हूँ, इंग्लिश is a language, और इंग्लिश में अगर आपको बढ़िया नंबर चाहिए, अगर आप प्री का तैयारी कर रहे हैं 50 में 50 चाहिए, या फिर अगर मेंस में 200 में से 190 प्लस स्कोर चाहिए आपको, 195 प्लस स्कोर चाहिए, तो आपको कंटिन्यूअस रहना पड़ेगा प्रतिदिन, है ना, प्रतिदिन कोई भी संडे मंडे कुछ कोई भी एक दिन भी आपको एब्सेंट नहीं होना, है ना। एक्टिव पैसिव इसका आंसर बताएं। पढ़ते हैं सबसे पहले सवाल क्या लिखा हुआ है कि after driving doctor Bose to the hospital he dropped him at his guest guest house, है ना। ये ये हो गया आपका क्वेश्चन। सबसे आसान तरीका होता है एक्टिव पैसिव वॉइस, जो भी एक्टिव में कन्वर्ट करना है पैसिव में कन्वर्ट करना है, सबसे आसान तरीका होता है ऑप्शन एलिमिनेशन। सबसे आसान तरीका क्या होता है साथियों? ऑप्शन एलिमिनेशन। करते हैं ऑप्शन एलिमिनेट। देखिए जैसे हमें दिखा ड्राइविंग, यहाँ क्या दिखा ड्राइविंग यानी we four, जैसे हमें यह दिखा तो ये कंटिन्यूअस है, मतलब पक्का बीइंग प्लस we three आएगा, ठीक है। यहाँ देखिए बीइंग प्लस we three है क्या, यहाँ तो है। आगे देखते हैं, यहाँ बीइंग है, यहाँ पर हैड का यूज कर दिया गया, गलत। यहाँ पर देखिए वाज, यहाँ तो we three ही नहीं है, गलत। यहाँ देखिए वाज बीइंग, ये भी गलत। वाज का यूज अपने मन से कैसे कर सकते हैं ना, तो सीधा एकमात्र ऑप्शन बचा option number A. After being driven to the hospital doctor Bose was dropped at the guest house, ठीक है। चलिए अगला सवाल है साथियों question number twenty. Question number twenty आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट का यानी नरेशन का सवाल है। आपको बतलाना है कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन सबसे पहले पढ़ते हैं कि I said to my friends let us go to a picnic for a change. इसका आंसर बताइए, सभी लोगों का आंसर आना चाहिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में। नरेशन है और बहुत आसान है। ये जो पैसिव वॉइस और एक्टिव वॉइस यानी वॉइस और नरेशन का जो क्वेश्चन आता है ये आपके लिए बोनस क्वेश्चन होता है, मतलब इसमें ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन को छाटिए आंसर तक पहुंचिए, है ना। सबसे आसान कॉन्सेप्ट यही है इसका। देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा साथियों। देखिए क्या लिखा हुआ, I said to my friends. अब देखिए I said to my friends क्या कर सकते हैं, I asked my friend, ये हो सकता है, हो सकता है ये भी। परमिटेड ये तो नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी यहां से खत्म हो गया ना, दोस्त से हम परमिट नहीं लेते हैं, गलत, ऑप्शन नंबर सी खत्म हो गया।
इसके बाद देखिए यूज हुआ है let us का, let us, let us यानी वी से शुरुआत करना चाहिए, ठीक है। I I suggested to my friends that, देखिए यहाँ पर तो सबसे पहला टू से कंटिन्यू किया, यहाँ देखिए टू से कंटिन्यू किया, खत्म। That we should, let us है ना, we should go to picnic for a change, यहाँ पर वी होना चाहिए था, अस वी होना चाहिए था, है ना। तो क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा साथियों, ऑप्शन नंबर डी। कोई दिक्कत है क्या आपको? नहीं, ठीक है, बिल्कुल होनी भी नहीं चाहिए, है ना, खासकर वॉइस और नरेशन में। अगर आपको ये दोनों में दिक्कत है तो जल्दी से जल्दी इस दिक्कत को दूर कर लें, क्योंकि ये जो होता है ना दोनों क्वेश्चन आपके लिए बोनस का काम करता है, वॉइस एंड नरेशन। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों, सबसे इंपॉर्टेंट है आपका क्लोज टेस्ट। पढ़ते हैं साथियों, देखिए क्या लिखा हुआ, लिटरेचर is a खाली स्थान through which a person conveys his ideas towards और प्रोटेस्ट खाली स्थान डिफरेंट नॉर्म्स ऑफ सोसाइटी। आपका पहला लाइन तो यही था, अगर आपने इसे पढ़ा होगा, ठीक है, तो थोड़ा थोड़ा आइडिया आपको हो रहा होगा कि ये आपका लिटरेचर के बारे में दिया गया है, ठीक है। ये जो पैसेज है आपका ये लिटरेचर के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए ये जो लिटरेचर है ये आपका कोई सब्जेक्ट है क्या? नहीं है ना, सब्जेक्ट तो ये हो नहीं सकता, ठीक है। ये कोई स्रोत, ये कोई स्रोत है क्या, सोर्स है क्या? नहीं। ये कोई बेस है क्या? नहीं। लिटरेचर यानी साहित्य एक मीडियम है, एक माध्यम है। किस चीज का माध्यम है? Literature is a medium through which a person conveys his ideas towards, है ना। ये क्या है? एक माध्यम है टुवार्ड्स और प्रोटेस्ट। अब यहाँ क्या भरेंगे, देखिए कभी भी अगर ये वर्ड आता है प्रोटेस्ट, ठीक है, तो प्रोटेस्ट जब भी हम करते हैं तो किसी के खिलाफ ही करते हैं ना। प्रोटेस्ट किसी के फेवर में प्रोटेस्ट आपने सुना है? नहीं ना। अगर कोई भी लोग प्रोटेस्ट करते हैं तो किसी भी सरकार के खिलाफ या फिर किसी भी संस्था के खिलाफ, है ना, प्रोटेस्ट हमेशा खिलाफ किया जाता है, तो इसलिए इसके साथ हम लोग यूज करते हैं अगेंस्ट का, है ना। तो इसके बाद क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 22 में क्या सबसे बढ़िया होगा चारों ऑप्शन में से अगेंस्ट, है ना। फिर से मैं पढ़ूंगा, literature is a medium through which a person conveys his ideas towards और protest against different norms of society. यहां तक कोई दिक्कत नहीं। आगे पढ़ते हैं कि the words that deal with, the word that deal with, अभी मैंने डील का बत-, डील के बारे में बताया था, इसी सबसे पहले सवाल में था, है ना, डील विद, डील विद का मत, डील विद का मतलब क्या होता है? व्यवहार करना, किसी से व्यवहार करना, ठीक है। चलिए आगे पढ़ते हैं कि the words that deal with, the words that deal with a. अब सबसे पहली बात और सबसे आसान तरीका, देखिए अ अगर यहां पर यूज हुआ है, ठीक है, तो इसके साथ कभी भी जो भी वर्ड आएगा ये वॉवेल से शुरुआत वाला तो नहीं होना चाहिए, वॉवेल से शुरुआत वाला तो नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये तो कोई भी मार देगा टिक, ये दोनों तो नहीं होगा। बी और डी तो होगा नहीं, ठीक है, बी और डी तो कभी हो ही नहीं सकता, इसके बारे में तो हम सोच ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ शुरुआत में यहाँ पर ए का यूज किया गया। अगर यहाँ पर एन रहता तब इसके बारे में सोचते हैं ना, यहाँ तो शुरुआत में ए लिखा हुआ है, यानी अब देखिए इसको चेंज हम कर भी नहीं सकते, ए को चेंज कर सकते हैं क्या? नहीं, मतलब ये दोनों पक्का ऑप्शन बी और डी नहीं होगा। ये एक तरह का हिंट था आपका क्वेश्चन में, ठीक है।
अगला देखिए, अगर दो ऑप्शन आपका यहाँ से एलिमिनेट हो गया तो बचे दो ऑप्शन, दोनों में से कौन सा सूटेबल वर्ड यहाँ पर होगा? फिर से पढ़ते हैं कि the word that deals with a broad issue, नहीं ब्रॉड इशू नहीं, ये, ये क्या है, कौन सा इशू है, ये मोरल इशू है ना। क्या है ये, ये मोरल इशू है। The word that deal with a moral issue are of particular importance in literature, ठीक है, ये समझ में आया। अगला, अगला सेंटेंस पढ़ते हैं कि दे आर, क्या लिखा हुआ है, दे आर खाली स्थान with a particular purpose. They are, अब लिटरेचर यानी साहित्य को हम लोग क्या करते हैं, लिखते हैं ना, written, they are written, they are written with a particular purpose in, कहां, कहां लिखते हैं, माइंड में, दिमाग में, है ना। तो ये आपका साथियों बहुत ही बढ़िया क्लोज टेस्ट था और आशा करते हैं आप सभी को ये समझ में भी आया होगा। तो आज का सेशन साथियों हम लोग यहीं पर समाप्त करने वाले हैं, ठीक है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, और आप सभी लोग कमेंट में जरूर बताइएगा कैसा लगा ये वीडियो, ठीक है। और चलिए आज का सेशन हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलेंगे फिर नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। और टाइमिंग आप सभी को फिर से बताना चाहूँगा कि जो समय है, ठीक है, जो, जो लोग नए जुड़े हैं, पुराने लोग को तो पता ही है जो कंटिन्यू चल रहे हैं, जो नए लोग हैं उनको बताना चाहूँगा कि प्रतिदिन शाम छह बजे यहाँ पर मैं एक सेट लेकर, MB PUBLICATION का एक सेट लेकर आपके बीच में हाजिर होता हूँ। तो आप कोशिश करें कि प्रत्येक दिन छह बजे आप हमसे ज्वाइन हो जाए, है ना। तो फिर मिलेंगे साथियों नेक्स्ट पार्ट में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद साथियों, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगे, ठीक है, तो आप कमेंट बॉक्स में अपना थैंक्स जरूर लिखिएगा, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। थैंक यू, जय हिंद।